Hello everyone, good morning to all of you. My name is Himani Chauhan and welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 17 और 18 जुलाई के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, आज हम दो दिन का current affairs करेंगे, तो मैं आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर कराऊंगी जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और मैं सभी क्वेश्चन देखिए वही आपकी आपके लिए रखती हूँ जो एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उन्हीं पॉइंट्स को हम डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स, कंप्लीट video को ज़रूर देखिएगा क्योंकि video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके हर एग्ज़ाम्स के लिए। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हो। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं, प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि video को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर करें। तो चलिए फिर एक मोटिवेशन कोट से आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। Nothing is impossible and you can achieve anything as long as you set your mind to it and don't give up. देखिए, सिंपल सी बात है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता, आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं, सिर्फ आपको अपने माइंड को सेट करना है और गिव अप नहीं करना। जब आप गिव अप नहीं करोगे और आपने अपने माइंड से सोच लिया, बिल्कुल एकदम ठान लिया कि मुझे ये अचीव करना है तो करना है, तो फिर कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको रोक सकता है। आप सिर्फ और सिर्फ आगे बढ़ेंगे लाइफ में और जो भी आपने अचीव करने के बारे में सोचा है उसे अचीव कर लेंगे। लेकिन शर्त एक ये है कि आपको गिव अप नहीं करना, क्योंकि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा आती हैं देखिए, और हम क्या करते हैं, गिव अप कर देते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस इंपॉर्टेंट क्लास को शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। 17 जुलाई के दिन आता है world day of international justice, ठीक है। तो ये आपका जो दिन है ना, दिवस है, ये 17 जुलाई को मनाया जाता है। इसे कई और नाम से भी जानते हैं, जैसे इसको day of international criminal justice या फिर इंटरनेशनल जस्टिस डे, अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो अगर ये इस नाम से आ गया तो ध्यान रखना। ये दिन देखिए 17 जुलाई 1998 को क्या हुआ था, जो रोम स्टैचू है यानी रोम संविधि है उसको अडॉप्ट किया गया था और उसी की एनिवर्सरी को ये जो दिन है वो मार्क करता है, जिससे जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट था इसको क्रिएट करने की जो ट्रीटी थी वो हुई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का निर्माण हुआ था और उसी एनिवर उसी एक तरीके से उसी एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। अब देखो थीम भी इम्पॉर्टेंट है, achieving social justice through formal employment. तो थीम आपको ज़रूर ध्यान रखनी है, मैं बार बार बोलती हूँ थीम इंपॉर्टेंट होती है। एक और इंपॉर्टेंट डे है, यानी आज के दिन 18 जुलाई के दिन Nelson Mandela day, international day celebrate होता है। इनके बारे में तो वैसे आप लोग जानते ज़रूर होंगे, लेकिन कोई नहीं, हम इसको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो ये दिन देखिए इंटरनेशनल लेवल पर जो एक तरीके से आप कह लीजिए डेमोक्रेसी के लिए जो स्ट्रगल हुआ, दुनिया भर में शांति की स्थापना के लिए नेल्सन मंडेला जी का जो योगदान रहा है कि पूरी दुनिया में पीस को उन्होंने बढ़ावा दिया है, शांति को बढ़ावा दिया और उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है उसी को एक्नॉलेज करने के लिए ये दिन मनाते मनाया जाता है। 18 जुलाई 2009 को पहला जो मंडेला डे है वो ऑब्जर्व किया गया था कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। अब एक इंपॉर्टेंट बात देखो यहाँ से ये होती है क्योंकि नेल्सन मंडेला को नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है, ध्यान रखना है हमें उसका ईयर पूछ सकते हैं। तो 1993 में नेल्सन मंडेला और फ्रेडरिक विलियम डी क्लार्क इनको जॉइंटली कौन सा मिला था? नोबेल पीस प्राइज़ मिला था। उन्होंने देखिए जो रंग भेद होता है वो रंग भेद जो है उसको समाप्त करने और एक नई डेमोक्रेटिक की स्थापना करना, यानी साउथ अफ्रीका में एक नई डेमोक्रेटिक, एक नई लोकतांत्रिक की नींव रखने के लिए उनको नोबेल पीस प्राइज़ से सम्मानित किया गया था। तो आपको क्या ध्यान रखना है, देखो इन दोनों के नाम ध्यान रखने हैं और आपको ये ईयर ध्यान रखना है। चलिए अब फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। Which country's Met Office has issued the first ever red warning declare a national emergency? तो कौन से देश के मौसम कार्यालय ने भाई पहली बार यहाँ पर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करते हुए रेड वार्निंग जारी कर दी है? अब क्यों जारी करी गई ये भी बात करेंगे। पहले बात करते हैं कंट्री कौन सी है, यूनाइटेड किंगडम। देखो यहाँ पे जो टेम्परेचर है ना वो 40 डिग्री तक पहुँच गया है, जो कि पहली बार जो है ऐसा हुआ है कि यूनाइटेड किंगडम में जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया। इसलिए यहाँ पे रेड अलर्ट कर दिया गया है और डिक्लेयर किया गया a national emergency. Okay, red warning का मतलब होता है there is a risk to life and daily routine will need to change. ठीक है, तो सिंपली हमें क्या ध्यान रखना है, कौन सी कंट्री है, यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the National Security Council Secretariat has hosted the meeting of dash expert group on cyber security cooperation. तो देखिए हमें बताना है कि साइबर सुरक्षा सहयोग पर अभी किसके एक्सपर्ट ग्रुप की जो है ये बैठक हुई है और इसकी मेज़बानी जो है वो संयुक्त सुरक्षा परिषद सचिवालय के द्वारा की गई है। अब देखिए यहाँ पे आपको दे रखे होंगे कुछ ग्रुप्स के नाम, इनमें से जो राइट आंसर है वो है बिम्स्टेक। ठीक है फ्रेंड्स, तो बिम्स्टेक के एक्सपर्ट ग्रुप की ये मीटिंग हुई, इसको ऑर्गेनाइज किया है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटरीट ने और इसकी अध्यक्षता किसने करी ये भी ध्यान रखिएगा, राजेश पंत, जनरल राजेश पंत, जो कि नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर हैं। तो ये दोनों चीज़ ध्यान रखेंगे, अध्यक्षता किसके द्वारा की गई और मीटिंग किसकी है, बिम्स्टेक एक्सपर्ट ग्रुप की मीटिंग है। इस मीटिंग में देखिए क्या चीज़ों के ऊपर यहाँ पे योजना, एक योजना तैयार करी गई है कि साइबर सिक्योरिटी के साम के मामलों में जो चैलेंजेस आते हैं, है ना, बिम्स्टेक रीजन में साइबर सुरक्षा चुनौतियों से कैसे हम निपट सकते हैं, इसके लिए एक कार्य योजना बनाई गई और उसी के ऊपर ये जो है वो मीटिंग कराई गई थी।
फ्रेंड्स, यहाँ पे बात आती है बिम्स्टेक की। फर्स्ट ऑफ ऑल इंपॉर्टेंट क्या है इसकी full form, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. इसमें देखिए आपको टोटल सात मेंबर कंट्रीज़ मिलेंगी, जिसमें से पांच जो कंट्रीज़ हैं वो हैं साउथ एशिया की, जो है बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल और श्रीलंका। दो कंट्रीज़ हैं साउथ ईस्ट एशिया की, जो कि है म्यांमार और थाईलैंड। तो टोटल कितनी है? सात। इसकी स्थापना हुई थी सिक्स ऑफ जून 1997 और इसका हेडक्वार्टर है ढाका, बांग्लादेश में। तो ये इसके सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो इसलिए मैंने आपको फिर बोला कि मैं सिर्फ और सिर्फ कोशिश करती हूँ कि क्वेश्चन से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट रिलेट करते हैं वो आपको कराऊँ, तो इसलिए video ज़रूर देखा करें। अगला है the department of consumer affairs has launched a mascot for empowering consumer rights. तो मैस्कॉट को कोई ना कोई नाम दिया गया है और इसे अभी लॉन्च किया डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा और इसे नाम दिया है जागृति। तो इसका मेन देखिए क्या है कि जो कंज्यूमर राइट्स हैं, एक तरीके से उपभोक्ता अधिकार हैं, उनको और भी सशक्त बनाया जा सके, उसी के लिए मैस्कॉट को लॉन्च किया गया है। इसे एक सशक्त उपभोक्ता के रूप में पेश किया जाएगा, जो कि क्या करेगा, जितने भी हमारे कंज्यूमर राइट्स होते हैं उनके बारे में अवेयरनेस को स्प्रेड करेगा और क्या-क्या कंज्यूमर प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं उसका भी ये समाधान कर रहा है। The mascot will be showcased with the tagline Jago Grahak Jago in all its media campaign. तो इसके टैगलाइन क्या है मैस्कॉट की? जागो ग्राहक जागो, मतलब आपको अपने राइट्स के बारे में पता होना चाहिए, है ना फ्रेंड्स। तो चलिए कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन, मतलब हम लोग एक्स्ट्रा न्यूज़ को रिवाइज करते हैं। तो देखिए अभी जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, इन्होंने हरियाली महोत्सव को लॉन्च किया है। Union culture minister G Kishan Reddy ने ज्योतिर्गम्य एक को इनॉग्रेट किया, जो कि अनसंग परफॉर्मेंस के टैलेंट को शोकेस करने के लिए एक फेस्टिवल है। इसके अलावा union minister doctor Jitendra Singh ने जम्मू कश्मीर के उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में सीस्मोलॉजी ऑब्जर्वेटरी को इनॉग्रेट किया। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप देखेंगे कि आपको ये सारी न्यूज़ अच्छे से याद हो गई होंगी, क्योंकि हम बार-बार इन्हें रिवाइज़ करते हैं, जिससे कि हम इसको और भी अच्छे तरीके से याद कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who among the following launched the fourth P one seven P seventeen A stealth frigate, और इसका नाम क्या है? दूनागिरी इन कोलकाता। तो ये चौथा स्टील्थ फ्रिगेट है और इसे अभी लॉन्च किया है किसने? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने इसे लॉन्च किया है। इस प्रोजेक्ट को बिल्ड किया गया Garden Reach Ship Builders Limited के द्वारा। देखो ध्यान रखना है आपको कि इसको बिल्ड किसने किया है, क्योंकि क्वेश्चन ऐसा एग्जाम में देखने को मिला है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा।
ये चौथा है देखिए, तो पहले जो दो पी सेवेंटीन ए शिप्स थे उन्हें 2019 में लॉन्च किया गया था। उसके बाद जो तीसरा शिप आया था उसे मई 2022 में लॉन्च किया गया था। और ये जो शिप अभी लॉन्च हुआ ये कैसा है? ये है चौथा P seventeen A stealth frigate. तो याद रखिएगा ये चौथे नंबर का है। नेक्स्ट देखिए, डिफेंस से रिलेटेड हम कुछ और न्यूज़ के बारे में बात करें तो desert corps of Indian army Indian army इन्होंने ऑर्गेनाइज किया सुरक्षा मंथन कहाँ पे? जोधपुर राजस्थान में। इसके अलावा जो अग्निपथ स्कीम है इसके बारे में सुना ज़रूर होगा आप सभी ने। तो आर्म्ड फोर्सेस में यूथ की रिक्रूटमेंट के लिए इस स्कीम को सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया। Ninth army to army talk between the Australian army and Indian army ये कहाँ पे कंडक्ट हुई है? तो हम ये ध्यान रखना है, इसको देहरादून में कंडक्ट कराया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है July 2022 में किस कंपनी ने एक नई graphic dynamic random access memory chip को डेवलप किया है? इस चिप की खास बात देखो ये है ना, इसमें फास्टर स्पीड और इसमें इम्प्रूव्ड पावर इफिशियंसी है, मतलब इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा है और बेहतर बिजली दक्षता के साथ इस चिप को अभी किसने विकसित किया है? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स ने इसे विकसित किया है। सैमसंग का ऐसा कहना है, यानी उन्होंने ऐसा क्लेम किया हुआ है कि ये दुनिया की अभी तक की सबसे फास्टेस्ट ग्राफिक ड्रैम चिप है। जो नई ड्रैम चिप है can process graphic image at a rate of 1.1 terabytes per second. It is built on the 10 N M E U V process technology. तो देखो ये तो हमें नहीं पूछेंगे कि स्पीड कितना है, सिंपल यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि कंपनी कौन सी है, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स। सैमसंग कहाँ की कंपनी है? तो सैमसंग साउथ कोरिया की कंपनी है। इसकी स्थापना फर्स्ट मार्च 1938 में हुई थी। हेडक्वार्टर है इसका सियोल साउथ कोरिया में। फाउंडर कौन थे? ली ब्यूंग चुल। और इसके इस टाइम पे सीईओ कौन है? किम की नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी रिसेंटली कौन सी टेलीकॉम कंपनी ने कंप्लीटेड किया है successful trial of India's first 5G private network? तो देखिए 5G के ऊपर वर्क चल रहा है इंडिया में, तो 5G निजी नेटवर्क का अभी सफलतापूर्वक परीक्षण पूरा किया है कौन सी कंपनी ने? भारती एयरटेल के द्वारा इसे कंप्लीट किया गया। भारती एयरटेल ने बेंगलुरु में बॉश ऑटोमोटिव इलेक्ट्रॉनिक्स की सुविधा में देश के पहले 5G private network का सक्सेसफुली जो ट्रायल है उसे कंप्लीट किया है। 2021 में एयरटेल ने दिल्ली एनसीआर के भाईपुर ब्राह्मण गांव में पहले जो एक तरीके से कह लीजिए पहला रूरल यानी पहला ग्रामीण जो 5G है इसका ट्रायल का डिमॉन्स्ट्रेशन किया था और अभी भारती एयरटेल ने इसको कंप्लीट किया है। तो ये हमें ध्यान रखना है, छोटे-छोटे पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, which statutory body has knowledge the knowledge portal launched the knowledge portal for Khadi to provide design directions to the Khadi institutions. तो खादी संस्थानों को डिज़ाइन निर्देश प्रदान करने के लिए किस वैधानिक निकाय ने खादी के लिए एक नॉलेज पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इस नॉलेज पोर्टल को लॉन्च किया है Khadi and village industry commission के द्वारा। देखो यहाँ पे क्या होगा ना, जितने भी खादी इंस्टीट्यूट्स होंगे उनको यहाँ पे डिज़ाइन डायरेक्शंस प्रोवाइड करी जाए, किस तरीके से आप उसे डिज़ाइन कर सकते हो मटेरियल को, तो ये डायरेक्शंस जो है वो उनको प्रोवाइड की जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, which city has been declared the first cultural and tourism capital of Shanghai cooperation organisation. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कि शहर को शंघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी घोषित किया है। तो शहर कौन सा है? वाराणसी। और वाराणसी कहाँ पे आता है? उत्तर प्रदेश में। देखो अब इसकी वजह से क्या होगा, एससीओ के जो मेंबर्स हैं अब उनका इजी हो जाएगा वो टूरिज़्म, एक तरीके से टूरिज़्म को काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा। तो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एससीओ के द्वारा इस पहल को 2022-23 के लिए लॉन्च किया है। मतलब एक तरीके से ये 22-23 के लिए वाराणसी जो है वो इसकी कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल रहेगी। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 15 जून 2001 में हुई और इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग, चाइना में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। NHPC Limited has signed two MOUs for the development of pilot green hydrogen technologies in Dash and Kargil. तो एक जगह तो आपको दे दी कौन सी है, कारगिल। दूसरी जगह का नाम हमें बताना है, तो दूसरा प्लेस है लेह। तो NHPC limited ने लेह और कारगिल में पायलट ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजीज़ के विकास के लिए दो एमओयू पर यहाँ पर हस्ताक्षर साइन किए हैं। तो ये जो एमओयू है देखिए क्यों किए गए, देखो ये जो पायलट ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजीज़ है ना, इससे क्या होगा, लेह और कारगिल में जो पावर सेक्टर है, जो बिजली क्षेत्र है, वहाँ पे कार्बन फुटप्रिंट्स को कम करने के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। कारगिल जिले के लिए एमओयू के अनुसार कारगिल में जो हाइड्रोजन जनरेटर उसका उपयोग यहाँ पे किया जाएगा in fuel cells for mobility, यानी उनका उपयोग गतिशीलता के लिए ईंधन कोशिकाओं में किया जाएगा। और उसी उद्देश्य के साथ में ये दो एमओयू जो हैं वो साइन किए गए, किस किस के साथ में, लेह और कारगिल। फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट एमओयू की बात ही होती है तो देखिए शॉर्ट में मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है इंडिया तुर्कमेनिस्तान डिज़ास्टर मैनेजमेंट की फील्ड में इनके बीच में एमओयू साइन हुआ है।
इंडिया और स्पेन के बीच में क्लस्टर मैटर्स को लेके साइन हुआ। देन देखिए फील्ड ऑफ एजुकेशन के फील्ड में इंडिया और मालदीव के बीच में एमओयू साइन हुआ है। इंडिया और डेनमार्क के बीच में research and development on green fuels, जो हरित फ्यूल्स है उनके ऊपर रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए इंडिया और डेनमार्क ने एमओयू साइन किया। इंडिया और नेपाल के बीच में साइन हुआ MOU for constructing motor bridge on Mahakali river. तो ये भी इंपॉर्टेंट एमओयू है जो आपके हुए हैं 2022 में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched its own police application and e fire service. उन्होंने स्वयं की पुलिस एप्लीकेशन और ई फायर सर्विस को शुरू किया है और शुरू किसने किया है? सही आंसर है उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने उसे लॉन्च किया है। पुलिस एप्लीकेशन जो है एक इंटीग्रेटेड वर्जन है 5 ऑनलाइन सर्विसेज का, जो कि आपको स्टेट पुलिस के द्वारा प्रोवाइड की जाएगी। इसमें एक इमरजेंसी नंबर है 112 और साइबर हेल्पलाइन नंबर भी है 1930। तो इसे भी इस एप्लीकेशन से कनेक्ट किया गया है, तब आप इजीली क्या कर सकते हो, इसको यूज़ कर सकते हो। उत्तराखंड की बात ही होती है तो देखिए उत्तराखंड कब बना था? 9 नवंबर 2000 में, और ये हमारे इंडिया का ट्वेंटी सेवेंथ स्टेट बना था। किससे अलग हुआ था? उत्तर प्रदेश से। कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण, गवर्नर है गुरमीत सिंह और चीफ मिनिस्टर हैं यहाँ के Pushkar Singh Dhami. Important national park में है Corbett, Gangotri, Govind, Nanda Devi national park, Rajaji national park, valley of flowers national park. यहाँ की इंपॉर्टेंट ट्राइब्स यानी जो जनजातियाँ हैं उनमें है भोटियास, बक्सा, जौनसारी, खास, थारू। हाईएस्ट डैम जो है इंडिया का वो उसका नाम है टिहरी डैम, और टिहरी डैम जो है वो उत्तराखंड में है, भागीरथी रिवर पे। यहाँ के इंपॉर्टेंट टेम्पल्स में है बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री एंड केदारनाथ। तो ये फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं कहाँ के? उत्तराखंड स्टेट के। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which bank has become the first private bank to complete the technical integration with the new e-filing portal of the income tax department? तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए जो नई ई फाइलिंग पोर्टल है इसके साथ में टेक्निकल इंटीग्रेशन पूरा करने वाला जो पहला प्राइवेट बैंक बन गया है उसका नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। देखिए अब इसके बाद क्या होगा ना कि जो कोटक महिंद्रा बैंक के कस्टमर्स हैं वो नेट banking का यूज़ करके या फिर बैंक के किसी भी ब्रांच में जाके जो उनका ई पे टैक्स है उसको एक एक, एक, एक तरीके से क्या कह लीजिए उसके माध्यम से अपने जो भी डायरेक्ट टैक्सेस है उनको वो पे कर सकते हैं जितने भी कोटक महिंद्रा बैंक्स के कस्टमर हैं। कोटक महिंद्रा बैंक की स्थापना हुई फरवरी 2003 में, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में।
फाउंडर है उदय कोटक और फ्रेंड्स सीईओ कौन है? सीईओ भी कौन है? उदय कोटक। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been felicitated with Mother Mother Teresa Memorial Awards for Social Justice 2021? तो 2021 के लिए मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स दिया मिर्जा। अच्छा, दिया मिर्जा जो है ना, ये UNEP United Nation Environment Programme की नेशनल गुडविल एम्बेसडर हैं। इसके साथ साथ आपको एक और नाम ध्यान रखना है, अफरोज़ शाह, क्योंकि अफरोज़ शाह को भी मिला है, ये एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं। इन दोनों को ही Mother Teresa Memorial Awards for Social Justice, ठीक है, सामाजिक न्याय के लिए इनको मिला है। They were awarded for their commendable and notable achievement in environment sustainability. तो पर्यावरण स्थिरता में जो उनका, जो उनकी उपलब्धि रही, जो उन्होंने अचीवमेंट हासिल करी, उनके लिए अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड दिए किसने? अच्छा, एक क्वेश्चन ये भी तो बन सकता है, तो जो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, उन्होंने जो है वो अवार्ड्स को प्रेजेंट किया। अवार्ड्स की बात ही होती है तो देखिए कुछ पुराने अवार्ड्स को रिवाइज करते हैं। तो देखिए सर डेविड एटनबर्ग, इन्हें UN Champion of the Earth Lifetime Achievement Award से सम्मानित किया गया। Indian American defence expert Vivek Lal ये सिलेक्ट हुए सिक्स एंटरप्रेन्योरशिप लीडरशिप अवार्ड 2020 के लिए। AIMA ने सुजीत सरकार को Director of the Year Award से सम्मानित किया गया। प्रभात पटनायक, इन्हें मेलकॉम एदिशिया अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। फाल्गुनी नायर जो है वो EY Entrepreneur of the Year Award 2021 इनको मिला। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को फर्स्ट लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ये हमारे कुछ पुराने अवार्ड्स हैं फ्रेंड्स, जो कि 2022 में ही मिले हैं, इसलिए हमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, who has won the forty first Villa de Binas International Chess Open Tournament? तो ये जो टूर्नामेंट है ये किसने जीता है? तो सिंपल ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, अरविंद अरविंद चिदम्बरम ने जो है ये टूर्नामेंट जीता है। अरविंद चिदम्बरम ऑल्सो ये फॉर्मर नेशनल चैम्पियन भी रही हैं और इन्होंने इसमें आर्मेनिया के रॉबर्ट होवननिसियान को हराया है और इन्होंने इसका टाइटल अपने नाम किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंट्री है जो कि होस्ट करेगी eighteenth edition of World Athletics Championship? तो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के जो अट्ठारहवां संस्करण है इसकी मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? सही आंसर है friends USA is the right answer. तो यूएसए में जगह है यूजीन, जहाँ पे ये जो चैंपियनशिप है इसका आयोजन किया जा रहा है। ये टूर्नामेंट 24 जुलाई तक चलेगा और ये एटीन नंबर का एडिशन है और पहली बार यूएस जो है वो इसे होस्ट कर रहा है, तो ध्यान रखिएगा।
दस दिन का ग्रैंड स्पोर्टिंग इवेंट है जिसको विल होस्ट 2000 एथलीट्स जो कि रिप्रेजेंट कर रही हैं 200 नेशंस को। इंडिया के लिए जो ओलंपिक जैवलिन चैंपियन है नीरज चोपड़ा, ये कंट्री के जो है वो एक तरीके से क्या रहेंगे, लीड रहे, मतलब इनके पास कंट्री का लीडिंग का चार्ज रहेगा, यानी नेतृत्व करेंगे इंडिया कंट्री का। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जितने भी मैं मार्क कर रही हूँ, देखिए ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। अच्छा, यहाँ पे स्पोर्ट्स की बात ही होती है तो देखिए अभी जो I S S F shooting world cup चल रहा है साउथ कोरिया चांगवान में, इसकी मेडल टैली में कौन सा कंट्री फर्स्ट पे है? इंडिया। साइकिलिस्ट रोनाल्डो सिंह, इन्होंने एक हिस्ट्री क्रिएट करी by winning a silver medal in the senior category sprint event at the Asian track cycling championship 2022। तो इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता at the ongoing Kuortane games, जो कि कहाँ पे हुए? फिनलैंड में हुए। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारा अगला क्वेश्चन है which city has been selected as the host city for the 2025 World Athletics Championship? अभी वाले कहाँ पे हो रहे हैं? देखिए 2022 के ये हो रही हैं यूएसए में, और जो 2025 में होंगे इसे होस्ट करेगा टोक्यो। टोक्यो को सिलेक्ट किया गया। और जो बीच में देखिए 2023 का एडिशन है ये कहाँ पे होगा? बुदापेस्ट में। तो देखो ध्यान रखना 2000 वैसे 2022 वाले होने वाले थे 2021 में, बट बिकॉज ऑफ कोविड नहीं हो पाए, अभी 2022 में हो रहे हैं। कहाँ पे? यूएसए में। उसके बाद जो 2023 का एडिशन होगा ये कहाँ पे होगा? बुदापेस्ट में। नेक्स्ट 2025 का जो एडिशन है इसे ये कहाँ पे होगा, यानी इसे होस्ट कौन करेगा? टोक्यो। तो ये आपको थोड़ी सी सीरीज़ ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has become the first Indian to enter the men's long jump final at the World Athletics Championship? तो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुषों की लंबी कूद के फाइनल में प्रवेश करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? इनका नाम है मुराली श्रीशंकर। देखिए पहली बार जो भी होता है ना वो इम्पॉर्टेंट होता है, तो पहली बार कोई इंडियन जो है मेंस में फाइनल में पहुँचे हैं, तो इसलिए आपको इनका नाम ध्यान रखना है, मुराली श्रीशंकर। उन्होंने अमेरिका में, जो अमेरिका के ओरेगन में चल रहे डब्ल्यू ए सी यानी वर्ल्ड एथलेटिक्स चैम्पियनशिप में क्वालिफिकेशन राउंड में 8 मीटर की छलांग लगाई और वो दूसरे स्थान पे रहे। यहीं एक और नाम देखिए इंपॉर्टेंट है, अंजू बॉबी जॉर्ज। ये फर्स्ट इंडियन थी to make it to world championship long jump final and first to win a medal bronze in 2003 edition in Paris. तो वर्ल्ड चैम्पियनशिप के फाइनल लॉन्ग जंप के फाइनल में ये पहुंचने वाली पहली भारतीय थी, इसलिए इनका नाम ध्यान रखिएगा अंजू बॉबी जॉर्ज। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट current affairs, जिसमें हमने काफ़ी सारे current affairs को डिस्कस किया। सैटरडे मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि पंजाब के चीफ सेक्रेटरी कौन अपॉइंट हुए हैं, तो आंसर है वी के जंजुआ। अब देखिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न हुआ है, जो पोकरबाजी है ना फ्रेंड्स, इसको ध्यान रखिएगा, इसके रिसेंट ही बने हैं, आई थिंक जुलाई के फर्स्ट वीक में ही शाहिद कपूर को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, इसलिए अमिताभ बच्चन का नाम गलत है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, इसको आप लोग सही ज़रूर करिएगा। तो आज के हमारे कमेंट है Aman Kumar, Priya and Priyanka Priyadarshini. Thank you so much guys कि आप रेगुलर हमारे वीडियोस पे कमेंट करते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा हमें भी मोटिवेशन मिलती है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो आज का हमारा पहला question, environment minister Bhupendra Yadav ji ने हरियाली महोत्सव को लॉन्च किया। अच्छा, ये तो हमने रिवाइज़ कर लिया था, लेकिन कौन से शहर में इन्होंने लॉन्च किया ये आप लोग बताइएगा। सेकंड क्वेश्चन है डॉक्टर इनामुल हक, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है, इन्हें कौन से ईयर में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो आपको वो ईयर बताना है जब इन्हें पद्मश्री मिला। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ कि आज की वीडियो के जितने भी क्वेश्चंस हमने किए हैं वो आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे और ओवरऑल आपकी जो स्टडी है वो भी बहुत अच्छी चल रही होगी। प्लीज़ गाइस चैनल को सपोर्ट करें, क्योंकि जब आप सपोर्ट करेंगे हम ज़्यादा से ज़्यादा और भी आपके लिए वीडियोस बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you so much guys for watching this video.